भाई लोग ध्यान से सुनना देखो तुम लोगों ने बहुत सारी वीडियोस देखियोगी लेकिन ये वीडियोस सभी में सभी से अलग होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैंने डिफरेंट तरीके से फिंगर स्लीप बनाने की टैक्नीक बताई है और ऐसे भी तुम लोगों ने part 1 पर इतना ज़ादा प्यार दिया मलब कि millions से ज़ादा लोगों ने उस वीडियो को देखा सो मैंने सोचा कि second part भी क्यों ना बनाया जाए and finally ये वीडियो आ चुकी है तो देखो इस finger slip की लूप थोड़ी सी खराब है बट कौन सा तुम्हें finger दिखाना है तुम्हें तो gameplay दिखाना है जो कि इसके लिए बहुती best रहेगा और सही बलू तो ये खरीदेवे finger slips से भी ज़्यादा better है अब तुम्हें लोगों को विश्वास नहीं हो रहागा तो देखो मैंने flip card से एक नहीं बलकि 5 finger slips एक साथ मंगवाए थे और मैंने इसको use किया जब तो मुझे पता चला ये 4-5 दिनों बाद automatic ये खराब हो जाती है और उसके बाद अगर मैं पहन कर इसको gameplay करू देन touch work की नहीं होती screen पर या फिर automatic अलग जगा पर click हो जाती है और जिसके कारण तुम लोग enemy से easily defect हो सकते हो तो उससे अच्छा तुम लोग फालतू के पैसे waste मत करो देन मैं जैसे बता रहा हूँ और जिस कपड़े की बता रहा हूँ ऐसा अगर तुम लोगों के पास कपड़ा है तुम लोग घर पर easily fingerslips बना सकते हो जिस पर touch be work होगर कभी खराब भी नहीं होगी लेकिन बनाने की टेकनीक से पहले तुम लोग ये वीडियो देख लो क्या पढ़ाई में आते हैं आपके doubts तो पास सगंड में doubtnut के साथ करो उने out बस अपने सवाल की फोटो खीचो उसे crop करो और तुरंद वीडियो सॉल्यूशन पाओ फिर चाहे आपके सवाल physics, chemistry, maths, biology का हो cbsc, up, bihar, madhya pradis या अनि states बोट का हो यहां तक की कक्छा 6 से बारवी, iit, g या neat का सवाल हो सभी सवालों का वीडियो सॉल्यूशन बस पास सगंड में आपको मिलेंगे doubtnut एप पर इसके साथ ही doubtnut पर चल रही है इंडिया की number one daily online video classes वो भी इंगलिस और हिंदी मीडियम है, जहां पूरा course पढ़ाया जा रहा है तुम लोगों को इस तरह के कपड़े चीए, ना की नरम, तुम लोग वो लेगे नरम कपड़े टी-set वाली, वो नहीं चलेगा तुम लोग अगर ऐसा कपड़ा है, तुम लोग कुछ इस तरह से cut कर लेना है, जैसा के मैं कर रहा हूँ और इतने चोटे वाले पीस पर तुम लोग वो फिर से एक और cut लगा देना है, जैसे ये दो भाग में बढ़ जाएगी, अब ऐसा क्यों, तुम लोग ये टेस्ट करकर देख सकते हो, ये तुमारे finger के लिए सही है या फिर नहीं है, तो देखो ये एकदम perfect है, अब इसको मो करना हूँ, अब तुम लोगो ये यू सेब जहां पर तुम लोगों cut किया वो करना है, अब देखो जब ऐसा कर ले तो देन तुम लोगों का extra part जोगा, जैसे कि यहां देख लो, इसको तुम लोगो cut कर देना, अब ऐसा इसले जब तुम लोगो इससे पहनोगे तो कोई भी स्लिप्स मतलब की complete हो चुका है अब तक, अब तुम लोग देखो, पहन के देख लेना, जो भी extra part होगी, उसको तुम लोग cut कर देना, क्योंकि ज्यादा लंबी भी हो जाएगे फिर तुमें problem करेगी, तुम लोगो कुछ इस तरह से slice पर नहीं लगाना है, बस तुम लोगो को धागे को कुछ इस तरह से पार कर देना, मतलब कि चारो हो, जब तुम लोग ऐसा कर लेते हो, देन तुम लोग दो ऐसी sides मिलेंगे, अब ऐसा हो जाता, तुम लोग अपने finger की मोटाई के अनुसार तुम लोग उसे tight और ढिला कर सकते हो, और जब तुम लोग जितना